एक चाय वाले के बेटे की थाली खींच ले, गरीब के बेटे की थाली खींच ले, लेकिन एक महादलित की तो सारी की सारी पूंजी, सारा सारा पुण्य खींच करके ले लिया। भाइयों बहनों, तब मुझे लगा कि शायद शायद DNA में ही कोई गड़बड़ है। ये सारे नेता कभी न कभी उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर के काम किया है, उनके साथ क्या किया? क्या भाइयों बहनों, अब भी लोकतंत्र के इस DNA को आप नहीं समझ पाएंगे क्या?
अब आप समझ लीजिए इन लोगों का स्तर कितना नीचे जा चुका है। ये हमारे DNA को चुनौती दे रहे हैं। गडकरी साहब ने बिहार के DNA के बारे में कहा था कि इसमें कास्टिज्म है, और इन्होंने मेरे DNA पर कहा हम बिहारी हैं और हमारे DNA की बात उन्होंने कही है। ये बिहारियों को अपमानित करते हैं, जलील करते हैं।
तो <clears throat> नमस्कार, पेश आज का News Point. बड़े दिनों बाद आपसे मुलाकात हो रही है। पहले थोड़ा सा समय अलग निकालने के लिए आपसे क्षमा। अब आज का विषय विषय यह है कि साहब कोई वैज्ञानिक ये नहीं चर्चा कर रहे DNA के बारे में, DNA के बारे में चर्चा करवा रहे हैं या कर रहे हैं दो नेता, एक Narendra Modi और दूसरे Nitish Kumar. दोनों एक समय दोनों की पार्टियां साथ रही हैं, ये नहीं कह सकता मैं कतई भी कि दोनों साथ कभी भी रहे हैं, दोनों का टकराव पुराना है। अब लेकिन ये बड़ा दिलचस्प मामला है साहब, DNA किसका कितना अच्छा है इस पर चर्चा हो रही है। और अब Nitish Kumar जी, मैं ये अपनी रिसर्च में पढ़ रहा था तो वो ये कह रहे हैं कि साहब 50 लाख जो है वो लोगों का बिहार के हस्ताक्षर अभियान के माध्यम से वो साबित करेंगे कि उनका DNA क्या है और उसका सैंपल टेस्ट करवा ले Narendra Modi. तो बड़ी दिलचस्प सी ये स्थिति है। दो प्रश्न मेरे मन में आते हैं इससे। पहला ये कि क्या वाकई ये बिहार की गिरती हुई राजनीति का एक नमूना है? क्या स्थिति इससे खराब होगी बयानबाजी में, या वाकई DNA के पीछे कोई अस्मिता का प्रश्न हो सकता है? ये सियासत भी बहुत हुई है इस मुल्क में। Narendra Modi ने खासतौर पर यह सियासत 12 साल की है गुजरात में। लेकिन जब Narendra Modi कह रहे हैं कि इनका DNA देखिए, तो क्या उनका सीधा सीधा मतलब यह है कि आप देखिए ये लोग किस तरह के लोग हैं या किस तरह के व्यक्ति हैं। अब किस तरह के व्यक्ति हैं, क्योंकि अलग अलग हो गए, पहले सब साथ थे। हाँ, ये आप लोग एक भी परसेंट अपने मन में कंफ्यूजन मत रखिएगा, पहले सब साथ थे, बड़ा जबरदस्त सफलता का गठबंधन था BJP और Nitish Kumar का। मेरे साथ उर्मिलेश जी मौजूद हैं, एक बहुत वरिष्ठ पत्रकार है, बिहार को बहुत बारीकियों से जानते और समझते हैं। केसी त्यागी साहब हैं, जिनके बारे में पहले भी हमेशा आपसे कहा है कि बहुत जानकार लोगों में से हैं इस सियासत के, और मुझे बताया जाए कि अनिल बलूनी साहब जो कि स्पोक्स पर्सन है भारतीय जनता पार्टी के, वो थोड़ी देर में जुड़ेंगे। उर्मिलेश जी, ये क्या है ये DNA की लड़ाई? ये एक Narendra Modi के बयान से निकली लड़ाई है या अब ये बिहार के लोगों का DNA क्या होता है, अस्मिता की राजनीति क्या होती है, क्या इसमें तब्दील हो जाएगा?
देखिए, जिस तरह से आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने बिहार की पहली जो रैली उनकी हुई हाल के दिनों में मुजफ्फरपुर की रैली में, वहाँ इस ये बात कही और उसको उसी दिन रिएक्ट किया था Nitish Kumar जी ने, दूसरे और नेताओं ने भी रिएक्ट किया, लेकिन कुछ दिन बाद फिर लगा उनको कि इसे और इस पर और जोर दिया जाना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म
तो हो सकता है उनके प्रोपेगेंडा स्ट्रेटजिस्ट जो थे Nitish जी, Nitish Kumar जी के, उन्होंने सोचा होगा कि इस मुद्दे को बड़ा बनाया जा सकता है जिस तरह से प्रधानमंत्री ने बातें कही हैं।
हम्म
तो इसके बाद फिर ये बात आ गई जो जिसको आप अभी बता रहे थे कि भाई बिहार के लोगों के DNA के बारे में या बिहारी
हम्म हाँ। हम्म कम से कम 50 लाख लोग जो है बिहार के हस्ताक्षर अभियान से जुड़ेंगे।
या
50 लाख, ये Nitish कुमार कह रहे हैं, क्योंकि अब ये, हाँ, अब ये अस्मिता का एंगल आ गया इसके अंदर।
या बिहार की अस्मिता का सवाल, बिहार की अस्मिता का सवाल जी, लेकिन लेकिन अभिज्ञान उसके ठीक बाद कुछ ही दिन के अंतर में हुआ ये कि जो गया की रैली हुई, प्रधानमंत्री जी फिर आ, काफी बोले और जिस तरह की बात बोले, जिस तरह की मुहावरे, जिस तरह के जुमले उभरे, जिस तरह की शब्दावली का इस्तेमाल हुआ, वो मुझे लगता है कि Nitish Kumar को एक और मौका मिल गया है।
हाँ हाँ हम्म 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 ठीक है।
और ये जो हो रहा है दोनों तरफ से, मैं नहीं कह रहा हूं कि एक तरफ से भी, भाई इन्होंने भी जो जवाब दिए हैं बहुत सारे, Nitish Kumar जी ने, लालू प्रसाद जी ने, तो कुल मिलाकर मेरे को एक पत्रकार के रूप में एक चिंता ये सता रही है कि भाई बिहार जो इस देश का विपन्न गरीब राज्य कहा जाता है, पिछड़ा राज्य कहा जाता है, लेकिन सियासत के मामले में, बौद्धिक मामले में, विचार के मामले में इस देश का अगुवा राज्य कहा जाता है।
हम्म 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 हम्म
कहा जाता है कि Bihar shows the way. I mean एक समय जब इस देश में ऑटोक्रेटिक रिजीम इंपोज की गई, उस वक्त भी लोगों ने कहा कि बिहार रास्ता दिखाता है और बिहार ने रास्ता दिखाया।
hmm
तो बिहार की बौद्धिक मनीषा हमेशा चुनौती विहीन रही है और पूरे देश के लिए एक मार्गदर्शक रही है। अब सवाल इस बात का है कि क्या बिहार के चुनाव को बड़े नेता देश के जाकर उसके विमर्श को, उसके पूरे डिस्कोर्स को डाइवर्ट कर रहे हैं, डिरेल कर रहे हैं, क्या कोई और मुद्दा नहीं है? क्या विकास के बारे में? क्योंकि वो तो क्यों क्यों इस तरह की भाषा का इस्तेमाल हो रहा है?
मैं आऊंगा इस पॉइंट पे, ये अच्छा पॉइंट आपने रखा है, क्योंकि अक्सर अक्सर ये बिल्कुल सही बात है, अक्सर ये, हाँ, उत्तर उत्तर प्रदेश और बिहार के संदर्भ में अक्सर ये बात उठती है कि सियासी तौर पर तो बड़े तरक्की शुदा है, लेकिन वैसी तरक्की में हमेशा पीछे रह गए।
भाषा का जो गिरता स्तर है वो बेहद चिंताजनक है। जी। जी।
तो ये ये बड़ा अच्छा पॉइंट है। त्यागी साहब, आपसे ये जानना चाहूंगा कि वाकई क्या ये Narendra Modi के बाद जो Nitish Kumar का रिएक्शन है, उनकी प्रतिक्रिया है और 50 लाख लोगों के, बिहार के लोगों के हस्ताक्षर की बात है, क्या ये अब अस्मिता का प्रश्न है? ये शुरू तो हुआ कि किसका कैसा DNA है, लेकिन अब क्या ये अस्मिता के प्रश्न पर आ रहा है?
अभिज्ञान जी, एक राजनीतिक कार्यकर्ता के रूप में मुझे 71 से लगभग हर चुनाव में काम करने का और देखने का मौका मिला है।
जी। जी।
और सबसे कटता भरा हुआ चुनाव 1977 का था, जब हम और हमारे नेता जेल से निकल करके आए थे और आपातकाल की लंबी सजा के बाद आए थे, लेकिन तब भी चुनाव में इतना कटता नहीं थी।
हम्म। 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 हम्म।
मुरारजी भाई थे, चौधरी चरण सिंह थे, अटल बिहारी वाजपेयी थे, मधु लिमये जी थे, राजनारायण जी थे और कई नेता थे, लेकिन इतनी कटुता मैंने उस चुनाव में नहीं देखी।
हम्म। हम्म।
तो मैं खूब होशबंद कार्यकर्ता था।
हम्म।
उसके बाद फिर वीपी सिंह जी का और राजीव गांधी का जो चुनाव हुआ था वो भी बहुत पर्सनल और कटुता का था, लेकिन उसमें भी भ्रष्टाचार का मुद्दा ही डोमिनेट करता रहा।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब ये जो बिहार का लोकसभा चुनाव हुआ और जो अब बिहार का विधानसभा चुनाव हो रहा है, खास तौर से इसमें प्रधानमंत्री जी के द्वारा जिन शब्दों का चयन किया गया है वो प्रधानमंत्री पद की गरिमा के अनुकूल नहीं दिखते।
हम्म। जी, हम्म। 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 हम्म।
मैंने इंदिरा जी को, अटल जी को और राजीव गांधी को और मनमोहन सिंह जी और नरसिंहा राव जी तो बहुत ही सोफिस्टिकेटेड और बहुत ही इंटेलेक्चुअल प्राइम मिनिस्टर थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
इन शब्दों का इस्तेमाल मैंने 40-45 वर्ष के अपने राजनीतिक जीवन में नहीं सुना।
हम्म।
दूसरा ये कि जब गांव में, कस्बों में किसी की जो वल्दियत है उसके बारे में शक सुबह होता है, तब कहते हैं भी पता नहीं किसका बेटा है, इसका DNA कराओ।
हम्म। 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 हम्म।
और ये DNA गांव में, कस्बों में बड़ा प्रचलित शब्द है, जिसकी वल्दियत तो समझते होंगे शायद आप।
हम्म। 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 जी।
ये वल्दियत का टेस्ट करने के लिए whether he is the genuine son of the genuine father, उस उस टर्म में हमारे यहाँ गांव में कस्बों में इस्तेमाल होता है।
हम्म। जी त्यागी साहब, मैं समझ रहा आप क्या कह रहे हैं, इसलिए मैंने कार्यक्रम की शुरुआत में कह दिया था कि वैज्ञानिकों की बहस नहीं है, नेताओं की DNA की <laughs> बहस है।
तो Nitish Kumar बहुत सभ्य
मैं जानता हूं, मैं इस, इसीलिए मैं कह रहा हूं कि क्या जो जो मैंने आपसे कहा, आपने कहा कि कटुता रही है नब्बे के दशक की राजनीति।
जी जी तो ये शब्द का चयन जो है,
हाँ
ये प्रधानमंत्री पद की गरिमा के अनुकूल नहीं है।
ठीक है, ये प्रधानमंत्री प, प, मैं मैं उर्मिलेश जी को तुरंत लाऊंगा यहां पर।
मैंने अटल जी के, मोरारजी भाई के, इन इनके सबके वक्तव्य सुने।
उर्मिलेश जी, के, केसी त्याग के त्यागी जी पुराने सियासतदान हैं, बहुत सियासत के युग देखे इन्होंने। इनका कहना है कि ये प्रधानमंत्री पद की गरिमा को शोभा नहीं देता। हालांकि आप और हम इस बात को बड़ी ईमानदारी से जानते हैं कि अब ये शब्दों वाली सियासत तो बची नहीं, कोई भी किसी को किसी भी स्तर पर गिर के गाली दे देता है, शब्द पलट देता है, बात पलट देता है, लेकिन गाली दे देता है। तो अब ये कहना कि साहब शब्दों की गरिमा, ये अच्छे थॉट्स नजर आते हैं और त्यागी जी का पूरा सम्मान इस मामले में, लेकिन नेताओं में ये भाषा को, को नियंत्रित करना, संयम करना, ये सब अब कोई क्वालिटीज रही नहीं है।
नहीं, देखिए अभिज्ञान होता ये रहा है कि जो रीजनल लेवल पर बहुत सारे नेता हैं, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर हैं, ब्लॉक लेवल पर हैं, गांव के लेवल पर हैं, वो इस तरह की भाषा, खासकर उत्तर भारत की सियासत को मैं भी देख रहा हूं बहुत दिनों से, आप भी देख रहे हैं, वो बहुत सारी शब्दावली उनकी बहुत खराब होती गई है।
जी जी हम्म बहुत खराब हो चुकी, बिल्कुल सही बात है।
लेकिन लेकिन जो टावरिंग आई मीन पर्सनैलिटीज हैं सियासत की, वो हमेशा एक,
तो आप सरल शब्दों में ये कहेंगे कि अगर एक तरफ Narendra Modi अपने को स्टेट्समैन दिखना चाहते हैं तो ऐसी भाषा का इस्तेमाल ना करें।
मैंने वाजपेयी जी से कभी इस तरह की भाषा नहीं सुनी।
हाँ, वो तो वो तो अपने अपने नेताओं को, मैंने उनको संसद में वाजपेयी जी को कितनी बार सुना, कहते थे प्रमोद महाजन जैसे नेताओं को कि आप भाषा मत इस्तेमाल करिए ऐसी।
जी हाँ, जी हाँ। तो तो मैं जैसे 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 आपको जैसे आपको मैं बताऊं, जैसे आपको मैं बताऊं एक बड़ी दिलचस्प बात, मुझे स्वयं हैरान हुआ मैं ये ये सुनकर, आ, मुझे कानों पर भरोसा नहीं हुआ।
हम्म हम्म
Nitish Kumar जी की बहुत सारी आलोचना आपके स्टूडियो में मैं कर चुका हूं पहले भी, लेकिन मैं आदरणीय Narendra Modi जी की रैली देख रहा था, सुन रहा था गया की, उसमें शकुनी चौधरी नाम के एक बड़े नेता बिहार के, जो इस समय संभवतः भाजपा अलायंस के साथ हैं, उन्होंने उस रैली के मंच पे कहा कि वो लुच्चे मुख्यमंत्री हैं, वो चरित्रहीन मुख्यमंत्री हैं।
हम्म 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 हम्म
अब ये जो भाषा है, एक बड़े नेता वो हैं, प्रधानमंत्री की रैली के मंच से बोल रहे हैं, आई मीन ये हॉरिबल है। और मैं समझता हूं कि ये पूरे देश की सियासत की जो एक सोच है, जो एक विमर्श है, जो एक भाषा संस्कार है, उसको खराब करती है। और अगर प्रधानमंत्री जी उस पर नियंत्रण नहीं करते, स्वयं वहीं उसी तरह, तो मुझे लगता है इससे और माहौल खराब होगा।
हाँ तो छुट भैया नहीं तो और बोलेंगे।
और अभी तो चुनाव की सरगर्मी शुरू होनी है, अभी तो ये केवल आगाज है, आगे क्या होगा मुझे खतरा नजर आ रहा है और अच्छे कम से कम सूरत हाल नजर नहीं आ रहे हैं।
हाँ हम्म हम्म मेरे साथ अब भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता अनिल बलूनी साहब जुड़ गए। बलूनी साहब, जो पहला पॉइंट उठा है इस DNA की डिबेट में, और ये कोई जैसे मैंने कहा वैज्ञानिक DNA की डिबेट नहीं है, ये पॉलिटिकल DNA की डिबेट है, तो उसमें पहला पॉइंट ये उठ रहा है कि भाई Narendra Modi जी को प्रधानमंत्री होते हुए क्या इस तरह की भाषा का इस्तेमाल करना चाहिए था? क्या ये प्रधानमंत्री के व्यक्तित्व की गरिमा को सूट करता है या सही दिखता है? हम शायद उनको नहीं, हम उनको नहीं सुन पा रहे हैं, हम वापस आने की कोशिश करेंगे। हाँ, तो आप ये कह रहे थे कि इससे फिर छुटभैये नेताओं को बढ़ावा मिलेगा तो भाषा का स्तर और गिरता चला जाएगा।
जी देखिए देखिए बिहार बिहार में Nitish Kumar और लालू प्रसाद के गठबंधन के खिलाफ BJP को या उस गठबंधन को कहने को काफी कुछ है, क्योंकि अगर अगर ये सरकार इतने सालों से है Nitish जी के नेतृत्व में तो एंटी इनकम्बेंसी भी हो सकती है।
हाँ। हम्म हम्म हम्म
वो कौन से इश्यूज हैं जिनको ट्रेस करना है, चिन्हित करना है, रेखांकित करना है, बहुत सारे मुद्दे हो सकते थे।
हम्म हम्म। नहीं, चिन्हित करना और रेखांकित करने के मामले में मेरे पास ट्रांसक्रिप्ट हैं कि क्या क्या कहा Narendra Modi ने।
लेकिन ये जो भाषा है ये त...
तो उन्होंने उन्होंने मूलतः इस बात पर जोर दिया कि भाई उन्होंने लगी हुई थाली जो है वो खींच ली। तो भोजन जो हम सब जानते हैं एक विवादित घटना थी सियासत की, हाँ कई बार कहा जा चुका है।
जी बहुत कई बार कहा जा चुका है, कई बार कहा जा चुका है
तो उसका तो उससे करते करते उन्होंने कंटिन्यूएशन में आगे बढ़ते हुए कहा कि देखिए साहब इन लोगों का DNA किस तरह का है, अपने लोगों को धोखा दे देते हैं।
जी। लेकिन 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 अभिज्ञान मैं एक बात बताऊं, जब प्रधानमंत्री जी पिछली बार लोकसभा चुनाव में गए थे, उन, उनकी उनकी वाणी से, उनके उनके भाषण से बहुत सुंदर नारे निकले थे।
हाँ
जैसे एक खूबसूरत नारा था जो देश को पूरा अट्रैक्ट किया, मैं भी बहुत प्रभावित हुआ।
ठीक है। हम्म हम्म
न खाने देंगे, न, न खाएंगे न खाने देंगे, सबका साथ सबका विकास।
हम्म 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 अभी तो कह रहे थाली छिन गई।
हम तो हम तो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इतने खूबसूरत नारे और सामने आते बिहार के कॉन्टेक्स्ट में, वो क्यों नहीं आ रहे हैं?
हाँ हाँ
सवाल इस बात का है क्यों ये जो आपस की छोटी छोटी बातें हैं, जो शब्दावली कहीं गिर रही है, कहीं विचार कम हो रहे हैं, आखिर विचार क्यों सिमट रहे हैं, शब्द क्यों शब्द क्यों इतने खराब निकल रहे हैं?
ठीक है, हम हम कोशिश कर रहे थे लगातार भी, फिर मैं त्यागी जी के पास जाऊंगा। अनिल बलूनी साहब, अगर आप मुझे सुन सकते हैं, सीधा सा प्रश्न यहां पर, जिसे मैंने कहा पॉलिटिकल DNA की डिबेट में उठ रहा है कि क्या प्रधानमंत्री को शोभा देता है पॉलिटिकल डिस्कोर्स को इस स्तर पर गिराना, प्रधानमंत्री को?
<clears throat> देखिए अभिज्ञान जी, पहले पूरे मामले आपका आवाज आ रही है,
हाँ हाँ आ रही आ रही, हम सुन सकते हैं जी।
लेकिन लेकिन अभिज्ञान जी अब इतना ज्यादा एको कर रहा है कि अब मैं कैसे बोलूंगा इसमें।
आप आप बोलिए। हम हम जी जी मैं समझ रहा हूं आपकी तकलीफ, थोड़ा तकनीक है, मेरे नियंत्रण के बाहर है।
देखिए अभिज्ञान जी, मैं अपना हाँ
आप अपनी बात रखिए, हम उसको उसी दौरान ठीक करने की कोशिश करेंगे।
देखिए अभिज्ञान जी, असली में इस पूरे जो मामला है इसके पीछे क्या है।
हम्म
देखिए, जनता दल यूनाइटेड और जो इनका जो गठबंधन है ये चुनाव में पूरी तरह से हताश है और ये आखिरी जो मौक, जो आखिरी प्रयास होता है, जो डूबता हुआ आदमी आखिरी प्रयास करता है, ये वो प्रयास है।
हम्म
मामले को कहां से देखिए, इतने साल की इनकी सरकार है और Nitish Kumar अपने आप को सुशासन बाबू और तरह तरह के शब्दों से अलंकृत खुद ही करते रहे हैं, लेकिन आप बताइए कि आज उनके पास कुछ बताने के लिए नहीं है और इसलिए इस तरह की चीजों पे किसी तरह से इमोशनल गेम खेला जाए, किसी तरह से इस तरह का मामला बनाया जाए, वो मामला है।
हम्म
प्रधानमंत्री जी ने जिस DNA की बात की थी, जिस तरह की बात की थी, उससे जिस तरफ ये ले जा रहे हैं वो मामला नहीं है। लेकिन देखिए, मुजफ्फरपुर की रैली हुई, मैं शायद आपका ही टीवी चैनल देख रहा था, उसमें आपके संवाददाता ने गया की रैली में भी कहा कि जो 2014 के लोकसभा के चुनाव थे उससे भी कहीं ज्यादा सफल रैलियां थी, उत्साह उत्साह उतना ही, उससे भी अधिक उत्साह दिख रहा था। तो निश्चित तौर पे घबराहट में Nitish Kumar और उनके गठबंधन ने इस तरह की चीजें इमोशनल कार्ड खेलने की कोशिश की है। लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, इस इमोशनल कार्ड से कुछ नहीं होने वाला। भारतीय जनता पार्टी एक बड़ी जीत की ओर बढ़ रही है और Nitish Kumar हताशा में कदम उठा रहे हैं, इस इस तरीके की बात कर रहे हैं, तो मेरे को लगता नहीं इस पे कोई बहुत बड़ी बात है।
नहीं, Nitish Kumar हताशा में यह कदम उठा रहे हैं, आपकी दलील है।
आप देखिए, हम लोग लगातार काम कर
मेरा प्रश्न यह था कि क्या प्रधानमंत्री को बहस को, बातचीत को, बयान को, नारे को, रैली को इस स्तर पर संबोधित करना चाहिए?
जी जी
ये सवाल उठ रहा है।
नहीं नहीं, अभी ज्ञान जी देखिए कहीं
आज प्रश्न DNA का है कि आप अपना DNA बताइए। वैसे आप लोगों को सामान्य जानकारी के हिसाब से कह दूं कि किसी का DNA पता करना ये बड़ा बड़ा प्रश्न पैदा कर देता है भाई।
देखिए अभी नहीं नहीं अभी ज्ञान जी वो उस DNA की देखिए अभी ज्ञान जी आप भी समझते हैं, देखिए अभिज्ञान जी, किस DNA की बात हो रही है।
हाँ,
आप लोग लगातार अपनी डिबेट्स में जब आप लोग एंकरिंग करते हैं, कई बार DNA की बात करते हैं और इस DNA का मतलब बायोलॉजिकल DNA की बात नहीं होता है।
हम्म,
आप भी जानते हैं, आप समझ भी रहे हैं सारी बातों को। ये सिर्फ एक मामला बनाया गया है। ये प्रधानमंत्री जी का जो कहना था वो सब, वो अगर आप उसका स्क्रिप्ट देखेंगे आपको समझ आ जाएगा क्या उन्होंने कहा था। वो लोकतांत्रिक DNA की बात कर रहे थे, लोकतंत्र में किस तरह का DNA चलता है, क्या इस तरह की बात कर रहे थे। लेकिन आज मुद्दों का अभाव, मुद्दों का इतना अभाव है कि Nitish Kumar ऐसा बातें कर रहे हैं और उनको लग रहा है शायद इसी से उनकी वैतरणी पार हो जाएगी। लेकिन अभिज्ञान जी, उनकी वैतरणी पार नहीं होने वाली है, ये बात तय है।
ठीक है, हम्म हम्म।
बिहार की जनता मन बना चुकी है और देखिएगा आप, आने वाला समय बताएगा कि बिहार में क्या होने वाला है।